हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सिमरजीत और स्वागत करती हूँ आप सबका मेरे किचन में COOK WITH SIMRatjeet. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ठंड में बहुत ही पसंद करी जाने वाली रेसिपी जी, मेथी की सूखी सब्जी। बहुत ही टेस्टी मेथी की सूखी सब्जी जो ठंड में अक्सर हर घर में बनाई जाती है। बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक और बहुत ही मज़ेदार खाने में लगती है। गरम गरम methi ki sabji और उसमें मैंने घी डाला है और गरम गरम रोटी के साथ खाओ। तो चलिए देर किस बात की, शुरू करती हूँ बनाना मेथी की सूखी सब्जी। इसके लिए मैंने एक केजी लगभग मेथी लिए है, पत्तेदार अच्छी, उसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है। इस तरह से बारीक बारीक काट लेना है। काटने के बाद काट लेना है इस तरह से, उसके जो जड़ है पूरी हटा देनी है, डंठल नहीं डालने हैं उसके, ऊपर ऊपर के पत्ते डालने हैं, डंठल नहीं डालने हैं। इस तरह से काट के निकाल लेना है। जो पूरे मुलायम मुलायम पत्ते होंगे वही डालने हैं। दो तीन पीस आलू लिए मैंने, दो टमाटर, प्याज और लहसुन अदरक धो लिया मैंने अच्छी तरह से, क्योंकि इसमें बहुत सारे बालू उलू रहता है, इसे धो लिया और बाकी सब कट कर लिया मैंने। आलू, टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक सब कट कर लिया। अब देखिए कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डाले मैंने। दो बड़े चम्मच तेल डाल के उसमें प्याज डाल दिया, प्याज भून लिया। प्याज भून लेने के बाद <clears throat> बहुत ही टेस्टी बनती है ये सब्जी, बहुत मज़ा आता है खाने में। टमाटर डाल दिए मैंने काट के। टमाटर थोड़े गल जाएं, टमाटर थोड़े गल जाएं तो उसमें मैंने सारे मसाले डाल दिए, नमक स्वाद के अनुसार डाल दिया और जीरा, गोलकी, धनिया वाला जो मसाला होता है ना वो बन, बना के कूट के मैंने रखा है, वो मैंने डाल दिया है। दो चम्मच डाला मैंने। इसके बाद मैं डालूँगी हल्दी, एक से डेढ़ चम्मच हल्दी डाल दी। कश्मीरी लाल मिर्च डालनी थी, कश्मीरी लाल मिर्च की जगह मैं सूखी लाल मिर्च, सूखी मिर्च डाल देती हूँ, थोड़ी सी कट करके सूखी मिर्च डाल देती हूँ। और उसके बाद देखिए सूखी मिर्च मैंने डाली है। अब इसके बाद इसको <clears throat> अच्छी तरह से गलने दे, गल जाए उसके ऊपर जो भी धो के मेथी रखी हुई है, मेथी के पत्ते बारीक काट के मैंने धो लिए थे, उसे ऊपर से डाल देना है।
धीरे धीरे इसमें से पानी पूरा निकलने लगेगा। ऊपर से आलू भी डाल दिया मैंने। धीरे धीरे उसको ढक के रखिएगा, ढक दीजिएगा, पकने दीजिएगा थोड़ी देर। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी अपना ही छोड़ने लगेगा। इसमें पानी नहीं डालना है। देखिए अपने आप पानी उसमें से निकलने लगा। उसी पानी से इसको पूरा पका देना है अच्छी तरह से। बार बार उसको चलाते रहना है, उसका पानी एकदम से सुखा देना है। जब सूख जाएगा तो वो बहुत ही टेस्टी बनेगी। ऐसे गीला गीला अच्छा नहीं लगता। देखिए मैंने बीच में जगह बना दी है, पानी सूख जाएगा उस टाइप से। देखिए बन के तैयार हो गई। पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं, बन के तैयार हो जाती है। देखिए कितनी, आप भी बनाइए और बना के खा के देखिए कितनी स्वादिष्ट लगेगी, तो आप हमेशा बनाना बनाना चाहोगे कि बन के तैयार हो गई। यही है कि इसमें पानी नहीं छोड़ना है थोड़ा भी, पूरा सूखा कर देना है। ठंड के दिनों की मस्त रेसिपी है ये।
मेरी पूरी वीडियो देखने के बाद अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर एक नई रेसिपी के साथ।